दुनिया में हर चीज़ ठोकर से टूट जाती है, पर एक लौती कामयाबी है जो ठोकर लगने पे ही मिलती है। तो ये बात बहुत अच्छे समझने वाली है। अगर तुम ये टाइटल देख के ये सोच रहे हो कि सर डायरेक्ट कुछ क्वेश्चंस बताने वाले हैं जो कि सीधा पेपर में आने वाले हैं और हम मस्त नंबर लेंगे और निकल जाएंगे, तो भैया राइट टाइम है, वीडियो छोड़ो, जाओ नीचे कैरी मिनाटी और मस्त कोई और वीडियो देखो, ट्रेलर आए होंगे मूवीज़ के नए, तुम उन्हीं के लायक हो। पर अगर तुमने ये सोच रखी है सर मैं इस जो आप इस वीडियो में बताने वाले हो इस इसके बाद इन टॉपिक्स पे या इन चीज़ों पे मैं मेहनत करने वाला हूँ, तो मैं आपका वीडियो पूरा देखूंगा और सर उन चैप्टर्स को तो मैं फोड़ दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली Iss Baar NEET में कहाँ से क्वेश्चंस आने वाले हैं मैं आपको ये बता दूंगा, ठीक है। मोस्ट प्रोबेबली प्लस माइनस वन और टू हो सकते हैं, पर क्वेश्चंस आएंगे तो यहीं से, ठीक है। अब आप इन चैप्टर्स को पढ़ के बिल्कुल अपना मामला सेट करना चाहते हो कि नहीं चाहते हो वो आपके ऊपर है। तो टेक्निकली मैं आज आपको ये बता दूंगा कि पूरी केमिस्ट्री में कौन से चैप्टर्स आपके रैंक को बूस्ट देने वाले हैं। तो अगर सुनने के तैयार हो तो आ जाओ। अब अगर आप देख रहे हो तो मैं आपको सीधा सीधा बोल रहा हूं, आप लास्ट दो साल से पेपर को एनालाइज कर लो। अगर आप एनालाइज करने वाले बंदे हो, नहीं हो तो मैंने आपके लिए एनालाइज किया है अच्छे से, दो साल से मैं देख ही रहा हूं पेपर्स को। तो दो साल लास्ट कोविड वाले ईयर्स थे, ये साल भी टेक्निकली कोविड वैसा आया नहीं जैसा सोचा जा रहा था, पर है तो कोविड वाला ईयर, क्योंकि स्कूल जस्ट आपके अभी एक दो महीने पहले खुलने चालू हुए और अभी कई जगह अभी भी नहीं खुले हैं, ठीक है। तो इसका मतलब ये साल भी कोविड में गया है। तो टेक्निकली तीन साल से आपके स्कूल कोचिंग्स नहीं खुल रहे हैं। तो मैं तीनों साल को कोविड में ले लेता हूं, लास्ट टू ईयर NEET के पेपर, 2020-21 NEET का पेपर और 2022, तीनों हम लेते हैं कि कोविड ईयर्स हैं। तो अगर आप थोड़े से भी होशियार हो तो आपको माइंडसेट पता लग गया होगा किसका, पेपर बनाने वाले का या जो लोग पेपर तैयार करते हैं उनका माइंडसेट क्या है और वो कहां से क्या चीज़ देने वाले हैं। तो सिंपल सी बात है, जो लास्ट ईयर के दो साल के पेपर थे डिट्टो ऑलमोस्ट सेम इस बार भी वही पैटर्न फॉलो होगा। पेपर में कोई मेजर चेंजेस नहीं आने वाले हैं। जैसे पेपर आते थे पहले तक केमिस्ट्री के, वैसे ही सेम पेपर आएंगे, ठीक है, कोई चेंजेस नहीं आएंगे ज़्यादा। तो अगर आप लास्ट दो ईयर से देखोगे तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आए हैं केमिकल बॉन्डिंग से, ठीक है। लास्ट ईयर सबसे ज़्यादा क्वेश्चन भी केमिकल बॉन्डिंग से आए हैं और लास्ट ईयर केमिकल बॉन्डिंग से पांच क्वेश्चन आए हैं, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच। एक चैप्टर सीधा सीधा बीस नंबर देके जा रहा है आपको, बात समझ रहे हो। हाइड्रोकार्बन सीधा चार क्वेश्चन लेकर आया सोलह नंबर, कार्बोनिल कंपाउंड सीधा तीन क्वेश्चन लेकर आया बारह नंबर, और पी ब्लॉक आपके तीन क्वेश्चन लेकर आया सीधा बारह नंबर। पी ब्लॉक में छह ग्रुप है, सारे के सारे छह ग्रुप को इंक्लूड कर रहे हैं इलेवन ट्वेल्थ वाले, तो सीधा सीधा। तो अगर आप गौर करोगे यहाँ पे, अगर आप सीधा सीधा यहाँ पे गौर करोगे तो पंद्रह क्वेश्चन क्या बढ़ी, फिफ्टीन क्वेश्चन आपके सीधे सीधे हमने आपको उठा के दे दिए चार चैप्टर से। चार चैप्टर करो और पंद्रह क्वेश्चन ले जाओ, इससे अच्छी स्कीम तो कहीं है ही नहीं। इक्कीस दिन में पैसा डबल करने वाली स्कीम इससे अच्छी नहीं मिलेगी आपको, ठीक है। तो बेसिकली पंद्रह क्वेश्चन चार चैप्टर से, तो मैं तो कह रहा हूं इनको उठा के रख लो इन चार चैप्टर को अपनी जेब में कि भैया पेपर का थर्टी थ्री परसेंट आपका यहीं से सॉल्व हो जाएगा। कैसे? आते भले ही पचास क्वेश्चन है, सॉल्व तो फोर्टी फाइव करने हैं, फोर्टी फाइव में पंद्रह क्वेश्चन चार चैप्टर दे गए आपको। तो बेसिकली अगर चार चैप्टर आपको पंद्रह क्वेश्चन दे गए तो आपका थर्टी थ्री परसेंट पेपर ऑलमोस्ट इनसे निपट गया। तो आपको पता लग गया है कि आपको ध्यान किस पे देना है, आपको ध्यान देना है इन चार चैप्टर्स के ऊपर। बात समझ में आ रही है? तो ये तो था हमारा कि आपके क्वेश्चंस कहां से आने वाले हैं का फेस वन। अब फेस वन को आप कितना तोड़ सकते हो ये डिसाइड करना है आपको, जितना इनको तोड़ोगे उतना ही आपका पेपर टूटेगा। तो फेस वन तो आपको समझ में आ गया, पक्की बात है, फेस वन आपको समझ में आ गया। फेस वन के मैंने आपको चारों चैप्टर दे दिए, ठीक है। अब चलते हैं फेज टू, ठीक है। फेज टू में आपको मैं दे रहा हूं सीधे सीधे बीस क्वेश्चन दस चैप्टर से। सीधे सीधे मैं आपको दे रहा हूं बीस क्वेश्चन बड़ी दस चैप्टर से। यहां मैंने आपको दस चैप्टर दिखा देता हूं। पहला चैप्टर है डी एंड एफ, दूसरा है मेटलर्जी, तीसरा है कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, चौथा है सॉलिड स्टेट, पांचवा है स्टेट्स ऑफ मैटर, छठवां है इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री, सातवां है सॉल्यूशन, आठवां है केमिकल काइनेटिक्स, नौवां है halo alkanes and halo arenes और दसवां है आपका अमीन्स। बोलो बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? ये दस चैप्टर से पिछले दो सालों में दो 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 क्वेश्चन आए हैं। लास्ट ईयर इन दसों चैप्टर से दो दो क्वेश्चन आए हैं। तो अगर आप गौर करोगे यहां से तो आपको यहां से दस चैप्टर आपको सीधे सीधे बीस क्वेश्चन देने जा रहे हैं। कितने क्वेश्चन देने जा रहे हैं? ट्वेंटी क्वेश्चंस। मतलब आप सोचो टोटल चौदह चैप्टर पढ़ने से, केमिस्ट्री में तीस चैप्टर हैं, ध्यान समझना बात को, एनालाइज करना बातों को बड़ी, तीस क्वेश्चन, तीस चैप्टर में से चौदह चैप्टर आपको थर्टी फाइव क्वेश्चंस ऐसे ही देके चले गए। सोचो, मतलब आपने भी आधा भी केमिस्ट्री नहीं पढ़ी है और आप ऑलमोस्ट एट्टी परसेंट क्वेश्चन अटेम्प्ट कर चुके हो। इसे कहते हैं एनालिसिस ऑफ द पेपर, जो कि आपको अपने आप करनी चाहिए, ठीक है। पर कोई नहीं, हम समझते हैं आपके पास टाइम बहुत कम है। मैं खुद उस स्टूडेंट फेज से निपटा हूं जहां मुझे लगता था ये सब चीज़ें कोई मुझे करके दे दे तो आई विल बी लाइक कि मतलब ब्लेस्ड फील करूंगा कि मुझे ये चीज़ें कोई करके दे रहा है, कोई मेरे लिए एक सपोर्टिंग रोल में अलग मेहनत कर रहा है। अब आपको क्या लगता है मैं सो के उठता हूँ और मैं सीधा आ जाता हूँ? मुझे भी ये सब चीज़ें एनालाइज करनी पड़ती हैं कि पेपर कहाँ से बना होगा, कैसे बना है, कौन से क्वेश्चन ज़्यादा आए हैं, ये सब एनालाइज करना पड़ता है। फिर जाके पता लगता है अच्छा ये सिनेरियो है। तो बेसिकली हम आपको ये सब चीज़ें दे रहे हैं क्योंकि आप इन सब चीज़ों में टाइम वेस्ट ना करें, आप केवल एक ही काम करें, पढ़ें पढ़ें पढ़ें, सुबह उठे पढ़ें, दोपहर में पढ़ें, रात तक पढ़ें, केवल इन 100 दिन आप पढ़ें पढ़ें पढ़ें, ये सब चीज़ें हम आपको करके दे देंगे। तो बेसिकली अगर आपने इन 14 चैप्टर में कोई भी ऐसा चैप्टर रखा हुआ है जो आप कमज़ोर है आपका, आप छोड़ के आ रहे हो, तो मतलब बेसिकली आप अपने नंबर्स कम कर रहे हो। इस समय मैं आपको मेटलर्जी पढ़ा रहा हूं डिटेल में, लाइन बाय लाइन। दो क्वेश्चन आएंगे मेटलर्जी के 8 नंबर के। क्यों छोड़ रहे हो? सुबह उठ जाओ, सर उठ रहे हैं, तुम तो उठ जाओ नालायको, क्या कर रहे हो यार। इनऑर्गेनिक के देख रहे हो तुम्हें कितने चैप्टर्स हैं, यहां पे देखो केमिकल बॉन्डिंग तुम्हारा इनऑर्गेनिक में चला गया, 5 क्वेश्चन देके जाने वाला है केमिकल बॉन्डिंग, 5 क्वेश्चन। इससे ज्यादा क्या इंपॉर्टेंट हो सकता है? इनऑर्गेनिक मैं करा रहा हूं, लग के करो ना। 5 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, 7 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, 9 क्वेश्चन, 2 क्वेश्चन, 11 क्वेश्चन। मतलब सोचो आपको इनऑर्गेनिक के 4 चैप्टर आपको 11 क्वेश्चन देके चले जाएंगे, 44 मार्क्स, 4 चैप्टर इनऑर्गेनिक के, तब भी नहीं पढ़ रहे हो, नहीं पढ़ रहे हो। तुम्हारे लिए स्पेशल मैंने इनऑर्गेनिक का पूरा सुबह उठ के लाइन बाई लाइन पढ़ाने का जिम्मा लिया है, पर अब तुम नहीं आना चाहोगे तो मैं क्या कर सकता हूं, समझ रहे हो। इसके बाद मैं बोल रहा हूं कि मैं इसके बाद फिर चालू करूंगा वन रिवीजन में, 1 आवर 1 चैप्टर, उसमें भी मजा आ जाएगा, पर वो केवल उन्हीं बंदों के लिए एफिशिएंट या फिर फायदेमंद होगा जो बंदे पहले चैप्टर पढ़ चुके हैं। वहां तुम उस दिन सोच के उठ के आओ कि सर 1 घंटे में पूरा चैप्टर पढ़ा देंगे और हमें भी हो जाएगा, नहीं, वो रिवीजन होगा। और रिवीजन का मतलब होता है कि आप ऑलरेडी पढ़ चुके हो, मैं आपको रिकॉल करा रहा हूं चीजें, समझ रहे हो। तो बेसिकली आपको समझने वाली बात है, मैंने आपको फेस 1 और फेस 2 बता दिया है। फेस 1 में 4 चैप्टर से 15 क्वेश्चन मिलेंगे और फेस 2 में बड़ी आपको क्या मिलने वाला है, आपको 20 क्वेश्चन मिलने वाले हैं 10 चैप्टर से। तो पहले मैं कहूंगा आप किसको अटेम्प्ट कर लो, आप सबसे पहले फेस 1 को पूरा कंप्लीट कर लो अच्छे से, फेस 1 को बिल्कुल अच्छे से कंप्लीट कर लो, फिर आप फेस 2 को अच्छे से कंप्लीट कर लो, समझना ध्यान से, फिर आप फेस 2 को कंप्लीट कर लो। फेस 1 में 4 चैप्टर हैं, 4 चैप्टर के लिए आप पूरे 30 दिन लो, केमिस्ट्री के इन 4 चैप्टर के लिए आप पूरे 30 दिन लो, कोई दिक्कत नहीं है। 15 क्वेश्चन श्योर शॉट कर लो, 30 दिन ले लो। उसके बाद अगले 30 दिन पूरे आप ले लो इन 10 चैप्टर्स के लिए। और ये सारे चैप्टर्स आप सोचोगे सर ये तो बड़ी नाइंसाफी है, 10 चैप्टर 30 दिन, 4 चैप्टर 30 दिन। अरे भाई ये भी तो देखो, ये 10 चैप्टर बहुत छोटे छोटे हैं, सिंपल चैप्टर हैं। D and F block simple छोटा सा चैप्टर, मेटलर्जी छोटा सा चैप्टर, उसके बाद आप आओ सॉल्यूशंस, छोटा सा चैप्टर, वो भी वो पूरा आप इलेवेंथ में <clears throat> पढ़ चुके हो। केमिकल काइनेटिक्स छोटा सा चैप्टर, अमीन्स एकदम छोटा सा चैप्टर, सॉलिड स्टेट में कुछ ज़्यादा है नहीं पढ़ने को, छोटा सा चैप्टर। मतलब आपके सोचो ये चार चैप्टर ऊपर के बिल्कुल छोटे हैं, सॉल्यूशन एकदम छोटा है, केमिकल काइनेटिक्स एकदम छोटा है, अमीन्स एकदम छोटा है। तो एक, दो, तीन और ऊपर के चार, सात चैप्टर छोटे हैं। ये सात चैप्टर निपटाओ पंद्रह दिन में, तो इसमें भी ब्रेक कर लो बड़ी आप। ये सात चैप्टर, जो सात चैप्टर मैंने आपको दिखाए हैं, ये सात चैप्टर आप निपटाओ पंद्रह दिन में, फिफ्टीन डेज में, ठीक है। और अगले तीन दिन में, अगले सॉरी जो तीन चैप्टर हैं आपके अगले, इन तीन चैप्टर को ही बड़ी आप निपटाओ फिफ्टीन डेज में। ये कर सकते हो? बोलो हाँ या ना, कर सकते हो? बस लग जाओ काम में, इतनी सी बात थी। तो मैंने बेसिकली आपको एट द एंड वो क्वेश्चंस बता दिए हैं जो क्वेश्चंस आने वाले हैं पेपर में। अब इसको आप अगर नालायक, नाकारा, बेवकूफ टाइप वाले बंदे हो, समझ नहीं पा रहा है कि सर कहाँ से क्वेश्चन दे रहे हैं, सर आपने क्वेश्चन तो लिखवाए नहीं सर अभी तक, सर लाइन बाय लाइन लिखवा दो सर कौन से क्वेश्चन आ रहे हो। हाँ, तो बेसिकली जो एनटीए है वो हमारी जेब में है, हमारे चाचा का रिश्तेदार है, हमारे रिश्तेदार है जिससे हमने क्वेश्चन पूछ लेंगे। तो हमने तुमको मेजर बता दिया क्वेश्चन कहाँ से आने वाले हैं, अब करना तुम्ही को है। इसीलिए शुरुआत में बोला था कि मेहनत तो करनी पड़ेगी, बिना मेहनत किए सीधा फल तो नहीं मिलना है, ठीक है। और अगर तुम्हें कहीं से वो सीधा फल मिल रहा है बिना मेहनत किए तो पक्का एक दिन जेल में दिखोगे, समझ रहे हो। तो लग जाओ मेहनत में, शॉर्टकट है नहीं मेहनत का, मैंने आपको बता दिया है किन चैप्टर्स पे ज़्यादा फोकस करना है, ठीक है। चलो तब तक के लिए बड़ी take care, bye bye, love you all. साथ में लग के पढ़ेंगे, मैं भी मेहनत कर रहा हूं, आप भी मेहनत करोगे, साथ में लग के करेंगे और फोड़ देंगे। प्लस कमेंट सेक्शन में मेरे को अभी लिख के बताना तुरंत वीडियो देखने के बाद कौन कौन से चैप्टर्स तुम्हारे नहीं हुए हैं और कौन चैप्टर तुम्हारे हो गए हैं, इतना तो लिख के बता सकते हो। तो उससे क्या होगा, मैं तुम्हारे कमेंट्स देख के एनालाइज कर सकूंगा कि मुझे मेटलर्जी के बाद अगला चैप्टर कौन सा पढ़ाना है तुमको। मैं अपने जो बाकी टीचर्स हैं उनको बता सकूंगा, आपके बाकी टीचर्स को कि सर आप अगला चैप्टर ये चालू कर लो, क्योंकि बच्चों ने कमेंट्स में लिखा है कि ये चैप्टर अभी उनका रह गया है और ये चैप्टर को पढ़ना है। प्लस अगर मेरी ये मेहनत अच्छी लगे हो तो कम से कम लाइक कर जाना, ठीक है। और वीडियो में कम से कम थोड़ा सा प्यार दिखा दिया करो, सर को थोड़ा मोटिवेशन मिल जाती है, ठीक है। तो हम तुम्हारे लिए और ऐसे मेहनत करेंगे कि चलो और एनालाइज करें और बच्चे के कितना हम माइक्रो लेवल तक पहुंच के बच्चे के लिए जानकारी निकाल सकते हैं, उतनी मेहनत हम फिर करते हैं ना उस हिसाब से, समझ रहे हो। प्लस चैनल सब्सक्राइब कर लेना, प्लस NCERT Express में इनऑर्गेनिक पढ़ा रहा हूँ, जाके वहाँ सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो और सुबह छः बजे बैठ जाया करो पढ़ने के लिए। पीवाईक्यू चालू होने वाले हैं, किसमें किसमें नीट क्वेश्चन बैंक में जाके सब्सक्राइब कर लो, सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, जाके तुरंत सब्सक्राइब कर लो और लग जाओ पढ़ने, ठीक है। चलो तब तक के लिए take care, bye bye and love you all guys.